तो इंजीनियर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कौन-कौन से पॉइंट्स को हमको ध्यान में रखना चाहिए जब हम लोग AAC block से कंस्ट्रक्शन करवा रहे हैं, जिससे कि AAC block में आने वाले cracks को हम लोग रोक सके। तो बहुत सारे कमेंट्स आते थे मुझे कि सर हमारे AAC blocks में बहुत सारे cracks आ रहे हैं, तो इस cracks को कैसे रोका जाए। तो इस वीडियो में पूरा हम लोग बात करने वाले हैं, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। हेलो इंजीनियर्स, मैं engineer Harish Dawana, corporate trainer, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने favourite YouTube channel civil Guruji में, जहां पर कंप्लीटली बात करते हैं हम लोग Civil Engineers के बारे में, यानी कि आपके बारे में। तो आपके लिए एक टॉपिक लेकर आया है जो आप लोगों की डिमांड थी, जिसमें आप लोग बोल रहे थे कि सर AAC blocks में हम लोग कैसे cracks को अवॉइड करें या कैसे उसे रोके। तो इस वीडियो में बहुत सारे पॉइंट्स मैंने लेके आए जिसको आपको ध्यान में रखना चाहिए, जिससे कि आप अपने AAC blocks में आने वाले जो cracks है, जब वॉल कंस्ट्रक्ट हो रही है तो उस वॉल में आने वाले cracks को हम लोग रोक सकते हैं। तो उसके कुछ हाईलाइट पॉइंट्स है, जैसे कि बात करते हैं हम सबसे पहले कि ब्रिक की क्वालिटी के ऊपर भी डिपेंड करता है ये, उसके बाद मोटार रेशियो भी होगा, उसके बाद हाइट ऑफ वॉल की कितने हाइट ऑफ वॉल पे हमको उसको कंस्ट्रक्ट करना है, साथ ही साथ उसमें सील बैंड प्रोवाइड करना है, उसी के साथ साथ प्लास्टर और साथ में उसके जॉइंट्स की कैसे उसके जॉइंट्स होने चाहिए। तो इस पूरे की पॉइंट्स के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे इस पूरे वीडियो में। तो चलते हैं सबसे पहले पॉइंट की तरफ और देखते हैं कि ब्रिक की क्वालिटी, कि जब भी हम लोग ब्रिक लेने जाते हैं, ब्रिक मंगवाते हैं, तो सबसे पहले आपको उसका रिपोर्ट देखना है कि क्योंकि ना जो हमारा AAC blocks है वो अलग-अलग ग्रेड्स में मिलते हैं, ग्रेड 1, ग्रेड 2, ग्रेड 3। तो हमेशा प्रीफर कीजिएगा कि ग्रेड 1 का ही आप प्रोडक्ट लो, जो कि हमारा AAC block है, जो कि ज़्यादा स्ट्रेंथ भी देता है और साथ ही साथ उसमें बहुत सारी जो चीज़ें जैसे श्रिंकेज की जो प्रॉपर्टी है वो भी कम होती है, मिनिमम होती है, जिसकी वजह से आपके क्रैक जो है वो वहाँ पर नहीं आते। और साथ ही साथ जब भी हम लोग इसको स्टोर करके रखेंगे तो ये ध्यान रखना कि इसको हमेशा हमारे जो ज़मीन की लेवल से 1 फीट ऊपर रखें, मतलब 300 mm ऊपर रखना चाहिए। और इसमें और भी चीज़ें जो नोटिस करने वाली रहती है वो रहती है इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट। जैसे कि जब भी हम लोग परचेस करने जाए तो जो तुरंत बना हुआ है ना, अभी अभी जो बना होगा, ऑटोक्लेव होके निकला होगा, एक दो दिन हुए होंगे, तो वो प्रोडक्ट ना ले। ट्राई करो कि एक हफ्ते से बन के वो रखा हो तभी वो प्रोडक्ट लो, क्योंकि जब ये नया होता है और हम लोग कंस्ट्रक्ट कर देते हैं तो इसमें श्रिंकेज हो जाती है, क्योंकि ये नया होता है तो थोड़ी दिन बाद ये श्रिंक हो जाते हैं, जिसकी वजह से इसके डायमेंशन में चेंज हो जाते हैं और इसमें cracks आने के चांसेस है। तो इसलिए हमेशा ध्यान रखना कि ये थोड़ा सा पुराना होना चाहिए हमारा डबल AAC block, जिससे कि उसमें cracks नहीं आएंगे। तो ये था हमारा क्वालिटी कि हम लोग उसको कैसे चेक करें। और साथ ही साथ इसमें रिपोर्ट्स होते हैं जिसमें उसके ड्यूरेबिलिटी के बारे में भी डिस्कस किया जाता है, तो उस ड्यूरेबिलिटी को भी आप लोग चेक कीजिएगा इस ब्रिक की। आगे चलते आगे जो पॉइंट है प्रोवाइड सील बैंड। जैसे कि बहुत सारे लोग क्या सोचते हैं कि यार ये तो डबल AAC blocks है, इसमें हम लोग सील बैंड नहीं देते, डायरेक्टली हमारा वॉल कंस्ट्रक्ट करवा देते हैं और एक ही दिन में बहुत ज़्यादा जो हाइट है वो इस ब्रिक वर्क की कंस्ट्रक्ट हो जाती है, जिससे कि बहुत सारे प्रॉब्लम्स हमारे क्रिएट हो जाते हैं। जैसे कि हम लोग हमारे नॉर्मल ब्रिक वर्क में भी सील बैंड देते हैं तो वही सील बैंड हमको यहाँ पर भी प्रोवाइड करना होता है, जिसमें कि मिनिमम आठ एम mm के दो बार्स हमको प्रोवाइड करने होते हैं सील बैंड में। साथ ही साथ इसमें आप लोग कुछ मेश भी लगा सकते हो, जिससे कि इसमें जो cracks है वो वहीं पर ही रुक जाए और ज़्यादा ना जाए। आप सभी को पता है कि सील बैंड बहुत सारे cracks आने के जो चांसेस होते हैं उसको रोकता है, साथ ही साथ लोड को यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट करता है। तो सेम इसी में भी हम लोगों को सील बैंड प्रोवाइड करना चाहिए। तो मैक्सिमम हाइट कितनी होनी चाहिए विदाउट सील बैंड या किसी भी कॉन्क्रीट लेयर के बिना जो हमारी ब्रिक वर्क की हाइट होनी चाहिए वो होनी चाहिए बारह सौ एम एम। उससे ज़्यादा का बनाते हैं तो उसमें लोड आने के चांसेस होते हैं, जिससे कि cracks डेवलप हो सकता है हमारे ब्रिक वर्क में। तो आप लोग भी जब भी डबल AAC block बनाओ तो छह लेयर्स के बाद, मतलब कि डबल AAC block के जैसे छह लेयर आप प्रोवाइड कर दो, उसके बाद सील बैंड जरूर दो। या तो मैं बोलूँ कि बारह सौ की हाइट पर हम लोगों को प्रोवाइड करना चाहिए, जो कि होता है हमारा चार फीट के आसपास, है ना। तो ये सील बैंड हमको जरूर देना है, जिससे कि हमारे जो बिल्डिंग में cracks आने वाले, जो हमारे वॉल्स में cracks आने वाले, वो हम लोग अवॉइड कर सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट आता है वो स्पैन ऑफ वॉल, मतलब कि जब भी हम लोग कंस्ट्रक्ट करते हैं तो ऐसा ना हो कि जो हमारे वॉल की स्पैन है, मतलब कि ये लेंथ है, कॉलम से कॉलम की जो लेंथ है बहुत ज़्यादा हो, इसके वजह से भी ना cracks आने के चांसेस होते हैं, क्योंकि टेम्परेचर की वजह से इसमें श्रिंकेज और एक्सपांशन होगा ही होगा। तो अगर ज़्यादा बड़ी वॉल करोगे तो ज़्यादा एक्सपांशन होने की वजह से cracks डेवलप हो सकते हैं, साथ ही साथ कॉन्ट्रैक्ट भी होता है तो भी cracks आने के चांसेस हमारे होते हैं। तो ट्राई करो कि चार साढ़े चार मीटर तक के आपकी लेंथ ऑफ वॉल हो, जिसकी वजह से आपके क्रैक ज़्यादातर अवॉइड कर सकते हो। तो बस यही ध्यान रखिएगा कि जो आपका स्पैन है, जो लेंथ होती है वॉल की, वो साढ़े चार मीटर तक के हो, ज़्यादा उससे ना हो, जिसकी वजह से cracks आने के जो चांसेस है वो कम हो जाएंगे अगर उससे कम की लेंथ होगी तो। तो ये भी चीज़ हमको ध्यान में रखना चाहिए। और इंजीनियर्स आगे जाने से पहले बता दूं कि अगर आप लोग भी अपना करियर स्टार्ट करना चाहते हो और एक अच्छी ऊंचाइयों पर पहुंचना चाहते हो एज अ Civil Engineers, तो इसके लिए आप लोगों को टेक्निकल स्किल्स सीखने की जरूरत पड़ेगी। तो आप अगर हमसे सीखना चाहते हो तो आप लोग हमसे जुड़ सकते हो कॉस्ट फॉर बिल्डिंग और कॉस्ट फॉर हाईवे में, जिसमें आप एक डिटेल नॉलेज गेन कर पाओगे इस पर्टिकुलर बिल्डिंग या पर्टिकुलर हाईवे के लिए, जिससे कि आपकी जो ग्रोथ है वो बहुत जल्दी होगी किसी भी कंपनी में। और इसी तरीके से अगर आप न्यूली अपनी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में कदम रखने वाले हो और अपने करियर में आगे बढ़ने वाले हो तो आप ज्वाइन कर सकते हो हमारे ऑफलाइन ट्रेनिंग के लिए, जो कि हमारा कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स, जो इंडिया के अलग अलग Locations पर ओपन हो चुके हैं। आप Locations मेरी स्क्रीन पर देख पा रहे होगे, जिसमें कि हम लोग ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं दो महीने की, जिसमें इंजीनियर्स आते हैं और अपनी टेक्निकल स्किल्स को इन्हांस करते हैं। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग न्यू पॉइंट की तरफ और देखते हैं कि क्या-क्या पॉइंट्स हमारा होना चाहिए कि beam load can not be transfer in walls. मतलब कि कई बार क्या होता है ना कि जो हमारा बीम का लोड है वो हमारे वॉल में ट्रांसफर होना चालू होता है, क्योंकि हल्का सा डिफ्लेक्शन होने की वजह से फिर कहीं पर पॉइंट लोड आ जाता है हमारे वॉल में, जिसकी वजह से वॉल्स में cracks आने चालू हो जाते हैं। इसलिए जब भी हम लोग वॉल बनाते हैं ना, तो आप लोग ने देखा होगा नीचे से तो वॉल बराबर चलते रहता है, लेकिन ऊपर में जब ये टॉप का टाइम आता है तो उसमें थोड़ा सा गैप्स नजर आ जाते हैं। तो हमको उस टाइम पे क्या करना है, जब भी आप लोग AAC blocks यहाँ पर बना रहे हो तो जो ऊपर का पॉइंट आता है ना, वहां पर हमेशा ध्यान रखना कि एकदम लेवल पे रहे, ऐसा ना हो कि कोई ब्रिक हमारे बीम को टच कर रहा हो। अगर वहां पर कोई गैप्स क्रिएट हो रहा है तो उस गैप में आप कंक्रीट को फिल कर सकते हो या मोर्टार को फिल कर सकते हो, जिसकी वजह से ब्रिक वर्क में ज़्यादा लोड नहीं आ पाएगा और यूडीएल जो हम लोग बोलते हैं, जो हमारा यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूशन लोड है, वो प्रॉपर रहेगा। अदरवाइज अगर कहीं पर भी पॉइंट लोड आ गया जिसकी वजह से क्रैक्स तो आएंगे ही आएंगे, आपका जो वॉल की जो स्ट्रेंथ है वो भी कम हो जाएगी। तो ये चीज़ें आपको हमेशा ध्यान रखनी है जब भी आप लोग ब्रिक वर्क करो तो इसके टॉप में जो भी गैप क्रिएट हो जाता है तो वहाँ पर शॉर्टक्रीट या कोई कॉन्क्रीटिंग मटेरियल आप लोग फिल कर सकते हो। आगे चलते हैं हम लोग कि अब क्या करना है, प्लास्टर करना है। तो कभी भी ब्रिक वर्क करने के बाद दो दिन आपको रुकना है। डबल AAC block जब आप करते हो तो वहां पर आपको क्यूरिंग नहीं करनी है, इस बात का हमेशा ध्यान रखना कि कई लोग क्या करते हैं डबल AAC block में भी क्यूरिंग करना स्टार्ट कर देते हैं। तो इस बात का ध्यान रखो कि वहां पर क्यूरिंग ज़्यादा टाइम मत करो, सिर्फ दो दिन के बाद आप लोग इसमें प्लास्टर स्टार्ट कर सकते हो। और वहां पर अगर मैं बात करूं प्लास्टर करने के बाद जो पुट्टी आपको करना है तो प्लास्टर करने के चौदह दिन बाद पुट्टी अप्लाई करो, क्योंकि जब चौदह दिन हो जाएंगे तो प्लास्टर अपना पूरा जो स्ट्रेंथ है वो गेन कर पाएगा और इस जो वॉल है उसको और भी स्ट्रांग कर पाएगा। क्योंकि हम लोग ब्रिक को कभी क्यूरिंग नहीं करते, जो क्यूरिंग होती है वो मोर्टार की होती है, और इस ब्रिक में तो बिल्कुल भी क्यूरिंग मत करना, क्योंकि क्यूरिंग होने की वजह से ना इसमें श्रिंकेज हो जाएगा, और क्योंकि जब इसमें ब्रिक पानी अंदर जाएगा तो हल्का सा फूल जाएगा और बाद में श्रिंक हो जाएगा, जिसकी वजह से क्या हो सकता है, क्रैक्स आ सकते हैं। तो इसलिए हमेशा ध्यान रखो कि इसमें क्यूरिंग ना हो। और जब इसके बाद इसमें प्लास्टर कर लो आप, तो प्लास्टर करने के चौदह दिन बाद, क्योंकि अब प्लास्टर को क्यूरिंग करोगे तो प्लास्टर को क्यूरिंग करने के चौदह दिन बाद आप उसमें पुट्टी अप्लाई करो तो आपको क्रैक आने के जो चांसेस है वो बहुत ही कम हो जाते हैं। तो ये था हमारा प्लास्टर करने का तरीका। उसके बाद जब आप प्लास्टर कर रहे होंगे तो उसमें चिकन मेश जरूर लगाएं, जैसे कि जहां पर भी कंक्रीट का जॉइंट होता है, कंक्रीट और ब्रिक वर्क का, तो वहां हमको चिकन मेश जरूर लगाना चाहिए, क्योंकि दोनों अलग अलग मटेरियल है, ब्रिक वर्क और कंक्रीट अलग मटेरियल है, तो टेम्परेचर के हिसाब से दोनों का भी चेंज इन डायमेंशन अलग अलग होगा, इसमें जो एक्सपांशन और कॉन्ट्रैक्शन है अलग अलग होगा, जिसकी वजह से क्रैक्स आते हैं। तो उस क्रैक्स को अवॉइड करने के लिए साथ ही साथ जो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल क्रैक्स आते हैं आपके कॉलम और बीम के पास वॉल में, तो ये भी चीज़ें आपको अवॉइड करनी चाहिए। अब इसको कैसे अवॉइड कर सकते हैं हम लोग, चिकन मेश लगा के। साथ ही साथ जैसे आप लोग ने सील बैंड देखा, उसके बाद हम लोग लिंटल बीम या लिंटल बैंड प्रोवाइड करते हैं, तो वहां पर भी हमको चिकन मेश लगाना चाहिए जिससे कि क्रैक्स नहीं आएगा। तो ये चीज़ भी हमको ध्यान रखना है कि चिकन मेश लगाना है जहां पर भी हमारा कॉन्क्रीट सरफेस आएगा प्लास्टर के टाइम। चलते हैं कोई नेक्स्ट पॉइंट और देखते हैं। अब क्या लिखा है, do not soak AAC blocks before construction. मतलब कि हम लोग आदत होती है हमारी, जो हमारा क्लेई ब्रिक होता है, जो हमारा रेड ब्रिक होता है, तो उसे हम लोग क्या करते हैं, भिगा कर रखते हैं, चौबीस घंटे के लिए बोला जाता है, लेकिन कुछ टाइम तक के हम लोग पानी में भिगा कर रखते हैं। तो ये चीज़ इसके साथ नहीं करनी है, हमारे AAC block के साथ ये चीज़ें नहीं करनी है। उसमें वाटर एब्जॉर्प्शन की जो कैपेसिटी है वो बहुत ज़्यादा होती है, इसकी वजह से हमको वो करना होता है, लेकिन यहाँ पर वो ज़्यादा देखने को नहीं मिलता, क्योंकि अब इसको सोक कर दोगे ना तो वही जो मैंने बोला कि इसमें श्रिंकेज की प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा है, अगर ये सोक कर लिया पानी को अपने अंदर तो बाद में श्रिंक हो जाएगा, इसके वजह से हमको कभी भी इसको क्या सोक करके नहीं रखना है, तो ये हमेशा ध्यान रखना।
उसके बाद चलते हैं और भी कुछ पॉइंट्स की तरफ। यूज एडहेसिव्स इफ पॉसिबल, मतलब कि जब भी हम लोग इसका कंस्ट्रक्शन कराते हैं इसमें आप मोटार भी यूज़ कर सकते हो, नो डाउट इसमें मोटार यूज़ कर सकते हो आप, लेकिन अगर आपके पास एडहेसिव अवेलेबल है आसपास आपके नियर बाय में अवेलेबल है तो एडहेसिव बिल्कुल यूज़ करो, क्योंकि इसके एडहेसिव की जो थिकनेस है वो बहुत कम होती है और अच्छा इफेक्टिव ये प्रोवाइड करता है, स्ट्रेंथ हमारे ब्रिक वर्क की बॉन्डिंग भी अच्छी होती है। तो जहाँ पर भी आपको पॉसिबल है ये एडहेसिव जरूर लगाओ। कई लोग बोलते हैं कि यार एडहेसिव बहुत महंगा होता है, नहीं, बिल्कुल महंगा नहीं पड़ेगा आपको, जो आपके मोटार की रेंज है उससे थोड़ा सा और कम पड़ जाएगा। तो इसलिए एडहेसिव आपको ज़रूर लगाना है जब भी आप लोग ब्रिक वर्क करते हो उस टाइम पे, डबल AAC block के टाइम पे, तो आपको अच्छा स्ट्रेंथ भी देगा और जल्दी भी ये काम हो जाएगा। क्यूरिंग तो आपको करना भी नहीं है इसमें, तो वो भी चीज़ आपको करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी यहाँ पर। उसके बाद आगे चलते हैं हम लोग कि groove should be more than ten M M. अब ये ग्रूव्स क्या है, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो कि यहाँ पर जैसे जॉइंट आ रहे हैं तो इस जॉइंट में ना आपको लाइनिंग नजर आ रही है, तो ये जो लाइनिंग है उसको अच्छे से प्रॉपर तरीके से 10 एम एम तक के दो, जिससे क्या होगा कि जब आप इसके बाद प्लास्टर करोगे तो प्लास्टर की बॉन्डिंग इस ब्रिक वर्क के साथ अच्छी रहेगी और ये बहुत ज़्यादा ड्यूरेबल रहेगा आपका वॉल, तो आपकी वॉल की स्ट्रेंथ भी बढ़ेगी। तो इसलिए हमेशा ध्यान रखना जब भी आप लोग वॉल कंस्ट्रक्ट करो तो उसके जॉइंट्स का जो ग्रू है वो ज़्यादा दो, जिसकी वजह से आपको और इफेक्टिव और, और ड्यूरेबल आपकी वॉल रहेगी। तो इंजीनियर्स अगर आपने इन पॉइंट्स को ध्यान में रख लिया जब भी आप लोग AAC block से कंस्ट्रक्शन करवा रहे हो तो, तो आपके क्रैक्स आने के चांसेस बहुत ही कम हो जाएंगे। साथ ही साथ आप लोग अपने वॉल को ड्यूरेबल भी बना सकते हो और स्ट्रॉन्ग भी बना सकते हो। तो आई होप इंजीनियर्स कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप लाइक जरूर करिएगा और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन को दबाना ना भूले। जल्द ही मिलेंगे इंजीनियर्स नए वीडियो के साथ। वो टॉपिक आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, मैं उस पर जरूर वीडियो लाऊंगा। ऐसे ही मिलते रहेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। और करना है खास तो चलो हमारे साथ सिविल की बात गुरुजी के साथ।